इन चार लोगों को भूल कर भी नहीं खाना चाहिए संत्रा, जाने संत्रा खाने के नकसान, संत्रा खाने के नकसान भी होते हैं, संत्रा एक ऐसा फल है, जिसमें परियाप्त मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है, संत्रे के सेवन से शरीर में विटामिन सी की कमी को आसानी से पूरा किया जा सकता है संत्रा खाने के बहुत सारे फायदे होते हैं लेकिन क्या आपको पता है कि ज्यादा संत्रा खाने से शरीर को नुकसान भी पहुचता है संत्रा हमेशा दिन में खाना चाहिए रात में संत्रा खाने के नुकसान होता है संतरे की तासीर ठंडी होती है जिसके कारण यह फायदा करने की बजाय नुकसान पहुंचाता है संतरे में विटामिन C के अलावा विटामिन A, B, कैल्शियम, मैगनीशियम, पोटैशियम, फोस्पोरस आदी पोशक तत्व पाय जाते हैं संतरा खाने के नुकसान संतरे में मौझूद फाय बरपाचन क्रिया को ब्रभावित करता है इसलिए ज्यादा संतरा नहीं खाना चाहिए छोटे बच्चों को ज्यादा संतरा नहीं खिलाना चाहिए उनको पेट दर्द और बेहुशी की समस्या हो सकती है प्रेगनेंसी और ब्रेस फीर कराने वाली महलाओं को भी परियाप मात्रा में ही संत्रा खाना चाहिए आर्टबर्न के लोगों को संत्रा नहीं खाना चाहिए ऐसा इसलिए क्योंकि संत्रे में एसेट की मात्रा पाई जाती है जो हाट के लिए निकसान दायक होती है संत्रा खाने के फायडे संत्रा खाने से रोग प्रतिरोधक्षमता बढ़ती है संत्रे के सेवन से त्वचा में निखार आता है संत्रा खाने से कोले स्ट्रॉल को कम किया जा सकता है गठिया के मरीजों के लिए संत्रा काफी फायदे मंत साबित हो सकता है अगर कोई किड्नी में स्टोन, पत्री की समस्या से जूज रहा है तो उसके लिए संत्राकारगर है